आज हम बनाएंगे लेंटिल सूप, लेंटिल सूप के लिए में पास पढ़ी है लाल मसूर दाल, यह थोड़ा बिगो दी मैंने और यह है थोड़ा सा गालिक और ओन्या, प्याज और लसुन, बरी कार्दिय मैंने, मैं इसमें डालूंगा, कुकर में, और दो सीट्टी मारूं ज्यादा नहीं, और इसमें डालूंगा मैं नमक और हल्दी, जो की डालनी ज़रूरी है, सर्द्यों का टाइम है, तो गरमा गरम सूप के अलगे मते हैं, मैं इसमें डालूंगा हलका सा तेल, ज्यादा नहीं, सूप में ज्यादा पेल नहीं डालनेगा, ज्यादा तेल से सूप, तेल हलका सा गरम होचुगा, इसमें डालूंगा थोड़ा सा लसुन, लसुन डालने से सूप में अल्याग तो ज्यादा नहीं जलाँगो इसको, बर तो रज़त प्याज, भी मेरा सुरसा, लस्यून, और प्याज ब्राउन ही चुका है, कलर में आ चुका है, और इसमें डाल नोगा मैं दाल, यह हमारा सूप रेड़ी हो चुका है, यह देखो, दाल नी दिखनी चीए, इसमें मसूर की दाल जो हमने बनाई है, वो इसमें देख आप इसमें निमू भी डाल सकते हो, बाद में जैसे ठंडा होने के बाद, और अच्छा फिलेवर आएगा, और थोड़ा सा जैसे ब्रेड़ होती है, रोटी पड़ी है, आपके रोटी फ्राई करके, सूप के साथ डाल के जैसे कोटन का बनते हैं, वैसे बना सकते हो, आप पीने के लिए रेड़ी है, ट्राई करें रेसिपी को, बहुत इजी है, सिंपल है, आज के लिए इतना ही, थैंक्यू, सुक्रिया, तन्यवाद,